हेलो फ्रेंड्स बिसनस एड़ों माद मैरको स्वागत छा में नाम साहिल ने दी आजको यो वीडियो निपाल लास्ट बेंको पुर्वियो ग्यता परिक्षा को एकाउंटिंग मा जुन सोधीने हिस्ट्री हरू रही काछन जस्ते एकाउंटिंग को शुरुवात कहले देखी बहाएको छा फादर ओफ एकाउंटिंग को हुन तेस प्रसीने पाल मा एकाउंटिंग को सुरुवात कहले देखी वहाई यो सबे कुरूला आज हाहा मिले येसे वीडियो मार्फत कौबर गरने जहूं और येसको तो पहलाए नोट्स चाहिए मा डिस्क्रिप्शन मा कुणी पनी फाइनेशिल ट्रांजेक्शन को बित्य कारोबार को पैसा को लेंदेन को अभिले एक राकोने रिकार्ड ला राकनू नेकि होता अकाउंटिंग तिसको रिकार्ड राकनू तिसले अनलाइज गरनू र अवशक्ता परेको बेला तिसको स्टोडी गरनू यो सब प्रोसेस अकाउंटिंग बित्र पर छाँ जिसको बैसिक कॉंसेप्ट ला हमले डिटेर मां बूशने शाँ यो बंदा पहिला हमी बूशन की अकाउंटिंग को इतिहास कहां बाटा शुरूप हाएको उन तो जैले देखी मानमले पैसा को लेंदेन गरना धाले का शन समान को लेंदेन गरना धाले का शन बने तियोर समय देखी ने की बहएको शा तो एकाउंटिंग उनी अरले अविलेख राखना लाहे राखे गा तरह जुन आजा आमले एकाउंटिंग मैथोड परियोग गर्चों डेवीट रक्रेडिट डवल इंट्री सिस्टम ओफिसेज हरूमा अहरे एक कंपनी अरले जिन फॉलो गर्षा तिसको शुरुवात कहां बहट भाई को हो बने इसको बारे मां हमी जानकारी पाउंँ फादर आफ एकाउंटिंग को होन बने लुकाडी पासियोरी लुकाडी पासियोरी ने सबे बंदा पहिले डवल इंट्री सिस्टम को बारे हाद्री बारे मां बने लुकाडी पासियोरी ने डवल इंट्री सिस्टम को बारेश कोज़ा। वारे मां, बने का थिए उनले एवडा बुक लिहेगा थिए Sumadi Arthematica यह बनी Utd淨 हो Sumadi Arthematica मां Lukadi पासियोले डवल इंट्री सिस्टम को बारे मां पुरा गरेगा थिए 1394 मां उनले बुक लिहेगा थिए Sumadi Möglichkeit उनको गहर Venice Italy को Venice मां जळार रहे को शा सो इसको यो जुन बुक रहे को शुमाडी अर्थमेटिका यसले ट्रांसलेट इंग्लिश में ट्रांसलेट कर ले यो चाही वैनिश इटलियन लेंग्वेज मा यो लिखी को थियो तरह यसले इंग्लिश मा ट्रांसलेशन हुज ओल्ड कैस्टर ले गरेगा थिये 1595 मा इसको एक्जक डेट मा बंदी चू तरह हुज ओल्ड कैस्टर ले के गरेगा थिये इस बुकलां इंग्लिश मा ट्रांसलेट करेगा थि त्यस्पची फॉर्मेट ऑफ जर्नल आजको जुन तो पहले जर्नल को फॉर्मेट है जुन आजको जुन मॉडर्न फॉर्मेट रहेगा थि इडवार्ड जोन्स ले दिएका हुज त्यस्पची पर्फेक्ट फॉर्मेट जुन जुन त्यसले अजे इंप्रूब जुन गरेगा थिये पूरे सिस्टाम लाए तो जेम्स पोल ले गरेगा हुज फॉर्दर इंप्र त्यों ट्रांजेक्शन लाए रिकॉर्ड गरना का लागी एकदम ही ठूलो चैलेंज थियो और इंडस्टियालाइजेशन बहुए तिसपची धिरे अकाउंटिंट सर्वायत इनी होले राइटिंग लाए एकाउंटिंग सिस्टम लाए अजी इंप्रूब कंटीनिव इंप एकाउंटिंग स्टेंडर बोर्ड बोर्ड वन्यों येस बोर्ड को उदेशे के थियो बने पूरे विश्य भरीमा एवटा एकाउंटिंग सिस्टम लागू गरने कीने वन्योडा देश को वेक्ति ले अरको देश मां गयर आफ नू बिजनस स्टार्ट अप गरे वहने तेह अर्चेक्शन करना अचेजी हुन छो तेवर एंटर्नाशनल अकांटिंग स्टेंडर बोढ़ले स्टेंडर्स सर्रू लिया आये जस्ते कि इंग्लिश लैंग्वेज लैंग्वेज येदी तपहले आउं सभाने तपहले कुनी पनी विश्य भरीमा कुनी पनी देश मां गैर जस्वाड़ा बुजना एजी उन्छा रहा यसले के गरे को छवने इंटरनाशनल फाइनेशल रिपोर्टिंग स्टेंडर लाई त्यार गरिये को छवने इंटरनाशनल एकाउंटिंग स्टेंडर्ड कमिटी आई एससी को शुरुवात 1973 मा स्थापना भाये को थियो रहा यसले एकाउंटिंग को शुरुवात कई लिए देखी बहाये बने इसको रिफोर्टिंग को शुरुवात कई लिए देखी बहाये बने एकाउंटिंग को शुरुवात नेपाल मा लेचेवी काल रमल पीरियोड में हीर ना सकनाँ छाओ पहले को खर्च का हुन थियो वने पहले को खर्च हुन थियो वार मां म्रमत संभार मां तेस्पशी मंदिर हरुकुनिर मांड मां खर्च उने गर्थे रिवेन्यू कहा बाटा हुन थियो गुठी संस्थान अरुबाटा जिन्सकर बाटा शर्मदन बाटा यस्तो किसिंको इनकम हरु थियो तेस्पशी खर्च पनी वार मां रिपेरिंग हरुमा हुन थियो अबस जुन समय मां खर्च उन्छ रामदनी होन्छ तेस्तो समय मां पनी ते अविलेक राखनू पर्चा कि कहा बाटा कती आमदनी आयो तेस्पशी इसको खर्च कती गर्णू पर्णी होन्छ कहां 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 कि इमां खर्च गर्णू पर्णी होन्छ इसको अविलेक तराखनों पर ससती लिच्वी पर प्रियड अरको जुन मल पीरेड रा लिच्वी पीरेड अरको तो भावन निर्माण हरू हेडना सकनूंछ तेस ताइमा पनि आती कती विदी हरको अविलेक राखीं थियो यो 18-11 मा यो हेडना सकीन छा लाल डडडा को परियोग हुन थे 18-11 मा रिवेन्यू अड़िनेस्ट्रेटिव प्रशास्नीक खर्च रा आमदनी अरू जती रिकॉर्ड हुन थे तो लाल डडडा मा हुन थे यो सिंगल एंट्री रिकॉर्डिंग सिस्टम थियो सिंगल एंट्री मा नंवर यो डडडप रिकॉर्ड रिकॉर्यू तो लेख कियो रिकॉर्ड लेख राहनेGS यो जन्वेन्यद रिकॉर्य के जमीन समद्धी को तो अभी हो लेख़ई ने तिसको revenue और रिकॉर्ड गरीन थे हो मोड डाडा मा तिस पची किताब खाना को शिर्वाद भाए उन्हें इसो पच्चिस मा established for the government accounting system को लागी यो किताब खाना को शिर्वाद भाए को थे उन्हें इसो पच्चिस मा तिस पची कोशी तोश खाना को शिर्वाद भाए को थियो use record payment of the government employee government employees हरु चनर्ण सरकारी करमचारी हरु को record गर्ना कलागी तिनी हरु को जती पनी पेमेंट गर्नो पड्डे च तिनी हरु को खर चना आमदन्हें को बारे मा जिन रिकारड हरु गरीन थे, त्योकोशितो हर खाना मा गरीन थे. तेस पचिए अकाउंटिंग सिस्टम जो नेपाल मा आयेको थे, त्योँ, थिए सबय भन्दा, पहिलो एकाउंटिंग सिस्टम, शहाज रिंटा प्रणाली. स्याहा स्रेष्ट प्रणाली खरीदार गुणमंत इन अबाउट 1936 बीयस मा खरीदार गुणमंत यो एकाउंटेंट लाई बनीं थियो त्यस समय मा यो 1936 मा यसको शुरुवात बहाएको थियो स्याहा स्रेष्ट प्रणाली को त्यस पची इन देश बुक मा तीन ओड़ा बुक यसको यूज़ गरें थियो शुरुष्ट प्रणाली मा तीन ओड़ा बुक की यूज़ गरें थियो जो ओड़ा श्याहा थियो औरिजनल रिकॉर्डिंग को जस्मा पहीलो अभिले खरुजुन थियो केके आमदनी भये कहा ब रा एक्सपेंडीचर आम्दनी कती बहुए खर्च कती बहुए तियो नहाड एसमा लिहें थियोँ यह पैस्ध की सिंक्योई प्रणाली थियो? श्यार्रिस्ट प्रणाली त्यास प्रणाली या नया प्रणाली आयो? वसिल की प्रणाली ये यह प्रणाली सिस्टम आफ रिकॉर्डिंग इंकम आंड एक्स पेंडी। यह मा उनली उन अर सथमा येसको शिर्वात भाई को थिय। यह पाँ भूकतानी माँचे हिर्श्ट प्रणाली आये रूलस रूलस बने नेपाल मां फानेंशल फ्रोंसी जीडियर रूलस तैसे रूलस को अनुसार भुगतानी शर्ष्ट्रपराणाली लागोगरी ये को थिए। इट वाज बेसीकली रिलेटेड विद एकस्पेंडीचर एकस्पेक्टी रह यो खास गरेड़ जती पनी खर्च रहेको शत्यसको बारे माँ इसले जानकारी दिन जत्यसको बारे माँ अब नेपाल माँ डवल इंटरिस सिस्टम को शुरुवात कईले देखी बहा है बने नेप अब लेपनी डवल इंटरिस सिस्टम मा रिकार्ड गरनों पड़चा सभाई को रोत इसको लागी कमिटी बने और कमिटी माँ अकाउंटिंग जैनरल कमिटी थियो तिस पशे अंडर सेक्रेटरी आफ माइनिस्ट्री आफ वाइनेंस थियो अर्थमंत्राले को सचीव तिस प में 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 मीटी मां तौस पशी अकाउंटिंग सिस्टम गॉर्मेंयट एपोड फ़र दा कृंड इंट साइम को शृपार सरकार को थिये मने किंग में महिंद्र अनवास इटेड़ूस्थ अस्नु अधुए जिए अनू एकाउंटिंग सिस्टम तिस समय मां नूँ थे कारे बारी मां हरे इक कंपनी ले हरे संथा ले पबलिध कंपनी ले प्राइबेट कंपनी ले गंवर्मेंट कंपनी अरे किसरे । 이 श् watches is a जेजिंद करे चाहिटी नेपाल आइकांंटिंग स्टेंडर प्रेच्वें हों जुलाई एट टू थाफजन टू यानिकी दुहेजार उन्सथी मा इसको शिर्वात भाई को थे त्यस्पशी यसले के लागो गरे बने नेपाल चैटर्ड एकाउंट एक्ट लागो गरे नाइटिन नाइटिस सेवन मा त्यस्पशी नेपाल फाइनेशल रिपोर्टिंग स्ट पूरे विश्वावी मां आइएफरेस लागो हुन थे हो रहरेक देश को आफना अफनो त्यस्थाई रिलेटेड गेहिने के इस स्टेंडर सर्व हुन छा आफनो देशनों सार त्यस्थे आएफरेस को अंदर मां के थियो एन एफरेस निपाल को पन योड़ा स्टेंडर थि आइकेन ले यसलाई लागो गरेको थियो तेस पची लिंक विद आई एफरेस यो आई एफरेस संगा रिलेटेड रहेको शा तेस पची एन एफरेस बी रिस्पोंसिबल फोर दे एकाउंटिंग स्टेंडर एन एफरेस नेपाल एकाउंटिंग स्टेंडर रहेको शा पूरे इंटरनेशनल चैरिटर्ड एकांटेंड आफ नेपाल ले येसलाई लागू करे को थी ओक येस टॉपिक में विड़ा कुरा चूटे इको थियो की नेपाल को अकाउंटिंग सिस्टम ले स्टार्ट गर ना कला है पुरह नेपाल भर्री मां यस माँ लागू करणा के लाई 2020 समय असले पूरी लागू करते हुझ पहले कोशन भर्ण वास भट्षर सोतलन सक्वे स्टावि 뭔 हमां यहीश के लिफांटव म करने धिकी स्टावब से हमाला भर्री में माँ फ Jest शुटिव में 100 decisions